जितना खूबसूरत ये नाश्ता दिख रहा है ना, उससे कई गुना ये टेस्टी है। तो बस अब आपको मन कर रहा हो कि फटाफट चलिए बताइए कि इसे बनाना कैसे है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने तो जार लिया है, पर मैं बता दूँ पहला काम जो करना है वो आपको चावल दाल भिगोने है। तो यहाँ पे दाल दो तरह का होगा और चावल होगा। चावल की जगह आप चाहें तो रवे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रेशियो कुछ इस तरीके से होगा कि दो कटोरी या कप जिससे भी आप माप रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे लगभग 200 ग्राम का बर्तन था, जिससे मैंने दो कप लिए हैं चावल, एक कप चना का दाल और आधा कप उड़द का दाल। इतने में ग्यारह बारह छिले बने हैं तो अब आप उस हिसाब से अंदाज़ लगा लीजिएगा कि आपके फैमिली मेम्बर कितने हैं और किस तरीके से हमें बनाना है। मतलब कि फ्रेश बनाइए, फ्रेश खाइए, यही हमारा ये रहता है। ताज़ा खाएँगे तो स्वस्थ रहेंगे, बासी खाएँगे बीमार हो जाएँगे, यही ये मैं ही नहीं सभी लोग कहते हैं। तो चलिए इसको हम जितना ज़रूरत है उतना ही पीसेंगे। तो रेशियो मैंने आपको बता दिया है, आप अपने फैमिली मेम्बर के हिसाब से इसे बना सकते हैं। तो कटोरी का ध्यान रखिएगा कितना उसमें आ रहा है, या या फिर एक आध बार गड़बड़ाता भी है तो कोई बात नहीं, अगली बार से आपको अंदाज़ मिल जाएगा। तो इस तरीके से मिला करके पीसना है, भिगोना है, यानी कि भिगोना है तो आप एक काम कीजिएगा, बढ़िया से धो करके फ्रेश पानी में भिगोइएगा, ताकि इसको अच्छा पानी में भिगोए हम तो वहाँ भी एक हेल्दी है, मतलब कि बेकार कई बार हम लोग नल के पानी में भिगो देते हैं। उसके बाद पीसने के बाद इसे हम एक बर्तन में सेपरेट कर लेंगे और जो जार में लगा हुआ है बैटर उसको हम थोड़ा पानी डाल के मिला करके इसको निकाल लेंगे। सिर्फ इसमें नमक डालना है ताकि ताकि चीला बनाते समय ये ख़राब ना बने। अगर आप मोटा मोटा बनाएंगे तो इसमें जीरा डाल करके, चिली फ्लेक्स भी डाल करके बना सकते हैं, जो बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में सिंपली कोई चटनी या सॉस के साथ दे सकते हैं। तो बस इसे हमें दो घंटे के लिए ढक के छोड़ देना है। उससे ज़्यादा इसे हमें फर्मेंट नहीं करना है, मतलब इसको फर्मेंट तो करना ही है। ज़्यादा करेंगे तो खट्टा हो जाएगा, टेस्ट नहीं आएगा जो इसका ओरिजिनल टेस्ट है। बस एक तवा गरम कीजिए, कोशिश कीजिएगा नॉन स्टिक पे बनाइए, और ऐसे लोहे का तवा इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा लगता है उसमें। और दो चार बूंद हम तेल के डालेंगे, फिर कुछ छींटे पानी के मारेंगे और ये लीजिए इसी तरीके से एक कलची में ले करके फटाफट घुमाइए बैटर को और ये आपका चीला तैयार हो जाएगा। थोड़ा सा तेल देना और आपने देखा कितना आसानी से हाथ से ही ये निकल जाता है। तो ये चीज़ मतलब कि इस बीच में जब तक ये फर्मेंट हो रहा है, आप चाहें तो कोई सब्ज़ी तैयार कर लें या फिर चटनी तैयार कर लें या सिंपली आप कोई रायता भी तैयार कर लेंगे ना तो बहुत बढ़िया लगता है। हमारे घर तो बच्चे ऐसे ही खा लेते हैं, मतलब कि थोड़ा सा कोई अचार के साथ भी खा लिए तो बढ़िया, लेकिन कोशिश करना हमें कोई हरी सब्ज़ी अगर आप बना लेते हैं तो मतलब कि बहुत ही टेस्टी लगेगा, या फिर बढ़िया से ग्रेवी वाली बनाइए। मैंने तो यहाँ कोफ्ता बना रखा है, तो सिर्फ़ मेहमान के लिए ही नहीं, रोज़ हम चाहें तो बढ़िया सा नाश्ता, एक सुबह का नाश्ता तो बढ़िया होना चाहिए, जो कि पेट भर खाइए और दिल खुश हो जाए ऐसा नाश्ता हो। तो डेली नहीं बना सकते हैं तो हम सप्ताह में एक दिन तो ज़रूर बना ही सकते हैं। और अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिएगा। और साथ में भजिया है तो मैंने इसका शॉर्ट वीडियो डाल रखा है। ये भजिया जो है मोट का भजिया है, इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जो चीला मैंने बताया है बिल्कुल बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिएगा।